हेलो जय श्री कृष्णा। देखिए ये ड्राइंग स्वेटर का है। हम इंच में लेंगे, लेकिन ये जो पेपर है इसमें इंच में आएगा नहीं तो हम सेंटीमीटर में नाप ले लेते हैं। तो हमारा जो लंबाई है वो साढ़े पच्चीस इंच है और जो हमारा चौड़ाई है वो साढ़े ग्यारह है। और इसके लिए हम क्या करेंगे, देखिए गला हम ढाई इंच में लेंगे और शोल्डर हमारा साढ़े सात इंच में रहेगा और गला का गहराई जो है वो चार इंच में रहेगा और जो शोल्डर का गहराई है, आर्मोल का गहराई है सात इंच में रहेगा। और इस तरह से ये ड्राइंग बन जाएगा। ठीक है, इस जो आर्मोल का गोल करेंगे, यहाँ से यहाँ ढाई इंच है और ये पूरा साढ़े सात इंच है। हमारा ये जो चौड़ाई है ये ये साढ़े ग्यारह इंच है और ये जो हमारा लंबाई है साढ़े पच्चीस इंच है। जो गला है वो गहराई जो है चार इंच में है और इसका जो चौड़ाई है वो ढाई इंच में है। और जो पीछे का गला लेंगे हम उसे एक इंच गहराई लेंगे, ठीक है। और जो हमारा आस्तीन बनेगा, आस्तीन का लंबाई हम पच्चीस इंच लेंगे, ठीक है। मैं आपको बताती हूँ कटिंग करके कपड़े में। ये जो मेरा अस्तर है ब्लैक कलर में है, एकदम सिंथेटिक कलर में कपड़ा है। तो मैं इस तरह से फोल्ड कर लेती हूँ पहले। ये डबल है देखो, तो इस तरह से हम फोल्ड कर लेंगे ग्यारह इंच में, साढ़े ग्यारह इंच में फोल्ड कर लेंगे।
हमारा जो लंबाई है वो साढ़े पच्चीस इंच है, तो हम साढ़े पच्चीस इंच में लंबाई नाप लेते हैं। इस तरह से बिछा लिए हैं। और हमारा जो शोल्डर है वो साढ़े सात इंच है और गला हमारा ढाई इंच में है और गला का जो गहराई है चार इंच में है। इस तरह से और गोल कर लेंगे। आर्मोल हमारा सात इंच में है, इस तरह से। ये आगे पीछे दोनों भाग कट रहा है और हमारा जो चौड़ाई है साढ़े ग्यारह इंच में है। इस तरह से कटिंग कर लेते हैं। हम गला अभी कटिंग नहीं करेंगे, गला बाद में करेंगे आगे पीछे का। पहले हम शोल्डर ही कटिंग कर रहे हैं और बाजू से निकाल रहे हैं। पीछे का गला कटिंग हमको कम करना है, इसलिए हम अलग-अलग करके करेंगे। हम अलग-अलग निकाल लेते हैं। पहले हम सामने का कटिंग कर लेते हैं जो चार इंच में है, इस तरह से निकाल लेते हैं। और पीछे का हमें एक इंच गहरा लेना है, क्योंकि टोपी लगेगा उसमें, तो हम इसलिए एक ही इंच ले, ले रहे हैं इस तरह से। चलिए कटिंग कर लेते हैं। अब हमें जो शॉल है उसे रखते हुए हम कटिंग करेंगे, जो बिछा लेंगे इसे।
एक एक भाग को रखते हुए कटिंग करेंगे, पहले सामने का फिर पीछे का, इस तरह से, या पहले सामने का बाद में पीछे का, जो भी जैसे भी करना है। एक एक पिन अटैच कर लेंगे ताकि खसके मत। इस तरह से हम पिन अटैच कर लेंगे और कटिंग कर लेंगे। पहले अस्तर को ही कटिंग करेंगे, एक साथ कटिंग नहीं होगा क्योंकि बहुत नरम रहता है तो कटिंग करने से इधर उधर हो जाता है, तो हमको पिन अटैच करके ही कटिंग करना पड़ेगा। इस तरह से पीछे का हो गया है। अब सामने का ले लेते हैं। सामने का भी सेम ही है, लंबाई पच्चीस इंच ही रहता है। इसे भी इस तरह से पिन अटैच करके हम कटिंग कर लेंगे बराबर बिछा के। ये आगे पीछे का हमारा कटिंग हो गया है लगभग, देखिए। चलिए अब आस्तीन निकाल लेते हैं। आस्तीन मेरा पच्चीस इंच में है, तो इस तरह से मैं पच्चीस इंच में आस्तीन निकाल लूँगी। इस तरह से पहले अस्तर निकाल लेते हैं, फिर फैब्रिक निकालेंगे, ठीक है। हम आस्तीन लूज़ ही रखेंगे, स्वेटर है तो कुर्ती की जैसे हम फिटिंग नहीं देंगे, और स्वेटर भी हम लूज़ ही रख रहे हैं। इस तरह से आस्तीन बिछा लेंगे और आस्तीन को मैं एक साथ ही कटिंग कर रही हूँ, पिन अटैच करके दोनों आस्तीन को मैं एक साथ कटिंग कर रही हूँ, क्योंकि इसे अलग अलग कटिंग करने से कोई मतलब नहीं है, क्योंकि हम आगे पीछे स्वेटर को इसलिए किए क्योंकि वो गला उसका अलग अलग था इसलिए। तो इस तरह से, और ये टोपी के लिए हमें निकालना पड़ेगा कपड़ा, तो ये चौदह इंच में है और दूसरा भाग मतलब पूरा लंबाई अट्ठाईस इंच का है, और इसका चौड़ाई जो है नौ इंच में ले रही हूँ। इसको फोल्ड करेंगे, इसका दो भाग में कटिंग करेंगे टोपी को, जो हमारा टोपी लगेगा इस तरह से। मेरा लंबाई अट्ठाईस इंच में है और चौड़ाई नौ इंच में है। इस तरह से हम कटिंग कर लेंगे। जो सामने का पल्ला आएगा टोपी का, तो इसी के लिए हमें उसे डबल फोल्ड करेंगे, इसलिए हम इसमें अस्तर नहीं डालेंगे सामने वाला पल्ला में, इस तरह से फोल्ड करके सिलाई करेंगे। और जो दूसरा पल्ला बनाएंगे वो भी अट्ठाईस इंच का ही है, लेकिन हम उसका जो चौड़ाई है वो सात इंच में लेंगे। इसे मैं फोल्ड कर लेती हूँ और कटिंग करते हैं। ये सात इंच में आएगा।
ये जो चौदह है, एक भाग चौदह है, दोनों भाग मिला के अट्ठाईस हो जाएगा। तो अट्ठाईस इंच में ही कटिंग करेंगे इस तरह से। और इसका भी अस्तर निकालेंगे हम, ये पीछे का भाग आएगा तो इसमें अस्तर लगेगा। इसको ग्राउंड करके सिलाई करेंगे। अस्तर निकाल लेते हैं इसका, टोपी का। ये हमारा लगभग कटिंग हो गया है। अब हम एक छोटा सा डिजाइन करेंगे मिनी का। तो इस तरह से छोटा कपड़ा लेके हम गोल कटिंग कर लेते हैं, ताकि इससे स्वेटर का जो टोपी का लुक है बहुत बेहतरीन लगे। इस तरह से कोई भी नाप से निकाल सकते हैं, मैं इसे नापी नहीं हूँ, इस तरह से निकाल लेती हूँ इस तरह से। चलिए सिलाई कर लेते हैं। सबसे पहले ये जो डिजाइन बना हुआ है मिनी का, हम इसे सिलाई कर लेते हैं। आप चाहो तो इस तरह से सिलाई करके छोड़ सकते हैं या फिर कुछ डाल सकते हैं। मैं इसका बचा हुआ ही कपड़ा है, मैं उसे डाल रही हूँ थोड़ा सा इस तरह से, या नहीं भी डाल सकते हैं। इस तरह से सिलाई करके रख लेंगे सबसे पहले। देखिए दो बना लिए। और ये जो नौ इंच का है इसे हम फोल्ड करके इस तरह से सिलाई कर लेंगे। पहले हम टोपी बना रहे हैं, पहले इसे ज्वाइन कर लेते हैं। अब हम दूसरा जो भाग है उसे अस्तर अटैच कर लेंगे। इसे पहले अस्तर को पूरे में अटैच कर लेते हैं। नाजुक है तो अस्तर के साथ हम बराबर रखते हुए हम सिलाई अच्छे से करेंगे, क्योंकि इसे खिसकने का डर रहता है, मतलब सल आ जाता है। नाजुक है तो खिंचा जाता है, ऐसा कह रही हूँ मैं। तो इस तरह से अपने हाथों को दबाते हुए, अपने हाथों से कपड़े को दबाते हुए सिलाई करेंगे। हल्का सा कम ज़्यादा हो सकता है। इस तरह से सिलाई कर लेंगे और एक्स्ट्रा जो कपड़ा इधर उधर बच गया हो उसे कटिंग कर लेंगे। और इस तरह से हम रखते हुए निशान लगा लेंगे। तीन सवा तीन इंच में हम निशान लगाते हुए अपना जो मिनी डिजाइन बनाए हैं हम इसे फिट करते जाएंगे इस तरह से। इस तरह को दोनों दोनों ओर हम फिट कर लेंगे। और जो सामने का जो सिलाई किए हैं उसे अटैच कर लेंगे। इसे जो मोड़ते हुए लगाए थे उसे इस तरह से अटैच कर लेंगे।
हमारा बहुत प्यारा टोपी बन के तैयार होगा। और इस तरह से एक प्रेस सिलाई करेंगे ताकि हमारा जो सिलाई है पक्का हो जाए। ये हमारा सिलाई हो गया है। अब इसे पलट के हम टोपी का शेप दे देंगे पीछे से राउंड में, इस तरह से, इस तरह से राउंड दे के कटिंग कर लेंगे सिलाई करके। देखिए किस तरह से, इस तरह से पलट के दिखाती हूँ मैं आपको। देखिए इस तरह से बनेगा। चलिए पूरा सिलाई कर लेते हैं। ये नीचे से लेके पूरा सिलाई कर लेंगे। ये हमारा टोपी बन के तैयार हो गया है। देखिए कितना प्यारा टोपी बना है। बच्चों पहनेंगे तो कितना प्यारे लगेंगे। इसे हम किनारे रख लेते हैं। अब अस्तीन जोड़ लेते हैं सबसे पहले। अब ये अस्तीन का कपड़ा है, हम पहले अस्तीन बना लेते हैं। अस्तीन में इलास्टिक भी लगेगा सामने में, तो मैं सात इंच का इलास्टिक ले ली हूँ, सात इंच में। आप देख के ले लीजिएगा कितना लूज़ या टाइट चाहिए। इसे भी हल्के हाथों से हम सिलाई करेंगे, खींचेंगे नहीं, दबाते हुए करेंगे, क्योंकि थोड़ा सा कम ज़्यादा होना स्वाभाविक है इस कपड़े में। तो एक्स्ट्रा जो निकलेगा उसे हम कटिंग कर लेंगे। कोशिश करेंगे कि हम बराबर से सिलाई करें और एक प्रेस सिलाई कर लेंगे अस्तर की ओर। इस तरह से हम प्रेस सिलाई कर लेंगे और इलास्टिक लगा लेंगे। ये मेरा सात इंच का इलास्टिक है, इसे इस तरह से फिट कर लेंगे खींचते हुए। इस तरह से खींचते हुए हम फिट कर लेंगे। देखिए इलास्टिक लग गया है। अब इसे हम पलटी करके जो कपड़ा एक्स्ट्रा बचा हुआ है, मतलब एक्स्ट्रा हो गया है, उसे हम कटिंग कर लेंगे। इस तरह से कटिंग कर लेंगे और पूरे आस्तीन को हम सिलाई कर लेंगे। चारों ओर से हम जॉइंट कर लेंगे। पहले दोनों आस्तीन में सेम इसी तरह से सिलाई करेंगे।
देखिए मेरा आस्तीन का सिलाई हो गया है दोनों का, इसे भी हम किनारे रख लेंगे। और ये जो मेरा पीछे का भाग है, पहले मैं इसे सिलाई कर लेती हूँ। सबसे पहले नीचे का सिलाई करेंगे हम। इस तरह से हम पहले नीचे सिलाई कर लेंगे। बिल्कुल आराम आराम से सिलाई करेंगे और एक प्रेस सिलाई करेंगे। देखिए हल्का सा ज़्यादा हो गया है, इसे भी हम कटिंग करेंगे और पूरे को हम जॉइंट कर लेंगे। इस तरह से हम पूरे को जॉइंट कर लेंगे हल्के हल्के हाथों से। ये पीछे का सिलाई हो गया है, इसे भी हम किनारे रख लेते हैं। अब सामने का सिलाई करेंगे। सामने का पहले सेम ही सिलाई करेंगे, बाद में कटिंग करेंगे हम बीच से। पहले हम सेम जो पीछे का सिलाई करें हैं उसी तरह से हम सेम सिलाई कर लेते हैं, ठीक है। पहले नीचे सिलाई कर लेंगे और पीछे पलटी करके पूरे को जोड़ लेंगे। देखिए मैं आपको फिर से दिखा रही हूँ किस तरह से सिलाई करी हूँ। सिलाई करके फिर से हम इसे प्रेस सिलाई कर लिए हैं और पूरे कपड़े को अस्तर के साथ अटैच कर लिए हैं। बिल्कुल आसान है हमारा स्वेटर बनाना, आप किसी भी कपड़े से बना सकते हैं। आजकल मार्केट में मस्त मस्त शॉल आते हैं या फिर इस तरह का भी फैब्रिक अभी मार्केट में मिलने लगा है, तो इसे हम ला के घर में इजीली अपने बच्चों के साइज का हम तरह तरह के स्वेटर बना सकते हैं, डिजाइन डिजाइन का। तो इस तरह से ये सामने का भी कंप्लीट हो गया है। अब इसे मैं फोल्ड करके रख लेती हूँ, किनारे का बच गया है, एक्स्ट्रा कटिंग कर लेंगे। अब इस तरह से हम फोल्ड कर लेंगे और बिछा के बराबर जमा लेंगे और बीचों बीच कटिंग कर लेंगे। ये सामने का हमारा दो पल्ला में आएगा, हम बीचों बीच चेन लगाएंगे।
जो कट गया है उस भाग को भी हम ज्वाइंट कर लेते हैं पहले। देखिए इस तरह से हम ज्वाइंट कर लेंगे दोनों पल्ला को। इस तरह से हमारा दोनों भाग तैयार हो गया है। अब चैन लगा लेते हैं। इस तरह का चैन है, बीच से खुलने वाला चैन है ये। इस तरह से पलटी करके चैन का हम जो रनर है उसे हम ऊपर खिसकाते हुए सिलाई कर लेंगे। इस तरह से पूरे चैन को अटैच कर लेंगे आराम आराम से और इसे प्रेस सिलाई करेंगे एक बार। इस तरह से दूसरा पल्ला का भी हम इसी प्रकार से सिलाई करेंगे। एक्स्ट्रा जो एक्स्ट्रा जो चैन है उसे हम कटिंग कर लेंगे इस तरह से। दूसरा पल्ला है, इस तरह से अटैच करते जाएंगे और इसे भी हम प्रेस सिलाई करेंगे। लगभग हमारा चैन लग के तैयार है।
अब हम स्वेटर का जेब बनाएंगे। जेब के लिए कपड़ा हम कटिंग कर लिए थे, ऐसे ही आप देख के चौकोन सा कटिंग कर सकते हैं। तो मैं आपको बताती हूँ कि हम जेब किस तरह से बनाएंगे, ठीक है। देखिए इस तरह का कपड़ा कटिंग कर ली थी मैं। नीचे से मैं साढ़े पाँच इंच ले रही हूँ, पाँच साढ़े पाँच इंच ले सकते हैं। और इस तरह से मैं टिकान निशान लगा रही हूँ। और इस तरह का कपड़ा है, इसे हम इस तरह से अटैच करेंगे। देखिए इस तरह से मैं चार कटिंग कर ली हूँ, चारों भाग में लगेगा।
इस तरह से मैं पूरे को नाप नाप के अटैच कर लूँगी, ठीक है? इस तरह से अटैच कर लूँगी पूरे भाग में, चारों भाग में सेम नाप के अटैच करते जाएँगे। नीचे से हम नाप लेंगे बराबर में। इस तरह से हम चारों भाग में नाप नाप के अटैच कर लेंगे, ठीक है? हम चाह, आप चाहो तो इस तरह से हम प्रेस सिलाई भी कर सकते हैं, इस तरह से, और नहीं भी कर सकते हैं, ठीक है? अब चलिए हम शोल्डर जोड़ लेते हैं पहले। पहले स्वेटर का जो शोल्डर है इसे जॉइंट कर लेंगे, फिर हम अपना आस्तीन लगा लेंगे, उसके बाद हम अपना आस्तीन लगा लेंगे। इस तरह से हमारा शोल्डर जॉइंट हो गया है, अब आस्तीन लगा लेंगे। देखिए दोनों पल्ला का हम आस्तीन लगा लेंगे। दोनों पल्ला का हमारा आस्तीन लग के तैयार है। अब आस्तीन से लेकर हम किस तरह से फिटिंग करेंगे देखिए। हम तो सीधा सीधा फिटिंग कर नहीं सकते क्योंकि बीच में जेब लगा हुआ है, तो इस तरह से हमें फिर सिलाई करना है कि हमें जेब दबे मत। तो देखिए किस तरह से मैं सिलाई कर रही हूँ। इस तरह से सिलाई करते हुए देखिए जहाँ जेब आ रहा है इसे हम इस तरह से यहाँ से पलटी कर लेंगे और जेब की ओर हम सिलाई करेंगे इस तरह से बराबर रखते हुए हम इस तरह से सिलाई कर लेंगे। ये हमारा कंप्लीट हो गया है। देखिए आपको समझ में आया होगा। मैं फिर से आपको दू, दूसरा वाला भाग दिखाती हूँ किस तरह से सिलाई करें हैं। आस्तीन को लेके इस तरह से सिलाई करते हुए जहाँ पर हमारा जेब बना हुआ है इस तरह से घुमा लेंगे और इस तरह से सिलाई करते हुए देखिए लास्ट पहुँच गए। अब इस तरह से अटैच कर लेंगे। ये हमारा जेब भी बन के तैयार हो गया है। ये देखिए किस तरह से हमारा जेब बना है, बहुत ही प्यारा लगेगा और ये आस्तीन भी बन गया है। अब हम अपना टोपी फिट कर लेंगे। हमारा जो टोपी बना हुआ है वो फिट कर लेंगे। टोपी भी अगर कम ज़्यादा हो सकता है तो उसमें कोई परेशानी नहीं है। अगर टोपी का लेंथ ज़्यादा हो गया है तो हम पीछे में एक या दो चुन्नट लगा सकते हैं।
इस तरह से हमारा जो टोपी है हम इसे फिट कर लेते हैं। मैं आपको आसान आसान से बताने की कोशिश करी हूँ। आशा करती हूँ आपको समझ में आया होगा। अगर नहीं आया होगा तो आप मेरे वीडियो को पीछे करके देख सकते हैं। और लाइक सब्सक्राइब करिएगा, नए हो तो, पुराने हो तो बहुत बहुत धन्यवाद। मेरे अगर चैनल को सब्सक्राइब करके रखे हो तो इसके लिए मैं तहे दिल से आपके आभार प्रकट करती हूँ। देखिए मेरा टोपी का लेंथ थोड़ा सा बढ़ गया है तो मैं इसे एक चुनट लगा रही हूँ बीच में, तो इससे क्या है बराबर आ जाएगा, इससे कोई दिक्कत नहीं होगा। या हम सिलाई भी मार सकते थे। देखिए हमारा स्वेटर बन के तैयार है, कितना प्यारा लग रहा है। आप भी घर में प्यारा प्यारा सा स्वेटर बना सकते हैं। देखिए मेरे बच्चे पहन के रखिए, कितना प्यारा लग रहा है। Thank you for watching. Like subscribe ज़रूर करिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। मैं आपको तहे दिल से धन्यवाद देती हूँ कि आप मेरे चैनल पे आए, मेरे वीडियो को देखे। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much फिर से। Thank you.